हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जितने भी बैचेस होते हैं, कितने भी RANKS होती हैं आर्मी के अंडर। सबसे पहले बात करते हैं आर्मी की फुल फॉर्म क्या होती है, अलर्ट रेगुलर मोबिलिटी यंग, ठीक है। उसके बाद जो टॉप मोस्ट पोजीशन होती है और पुलिस ARMY OFFICERS में वो होती है फील्ड मार्शल, ठीक है। यहाँ पर इसे दिया जाता है, एक इनके बैच पर होता है अशोक एम्बलम, उसके नीचे क्रॉस्ड स्वॉर्ड और बैटन। बैटन वो होता है जो पुलिस वाले रखते हैं ना डंडा, ठीक है, वो उसे कहते हैं बैटन। उसके बाद लोटस ब्लॉसम रैथ, यानी कि ये, ये है अशोक एम्बलम, यह है क्रॉस्ड स्वॉर्ड और साथ में एक बैटन, ये बैटन है और ये है लोटस ब्लॉसम रैथ। उसके बाद आता है जनरल। जनरल में क्वाड स्वॉर्ड, स्वॉर्ड और बैटन, उसके बाद एक स्टार और एक अशोक एम्बलम। उसके बाद बात करते हैं लेफ्टिनेंट जनरल आता है, उसके बाद major general, after that brigadier, after that colonel. इसके प्रोनाउंसिएशन ऐसे होते हैं colonel, lieutenant colonel, major, captain, lieutenant, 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 ये प्रोनाउंसिएशन है इसकी। उसके बाद बात करते हैं और आगे जो आर्मी में RANKS होती हैं उनके बारे में। उसके बाद आ जाते हैं जे सी ओस। जे सी ओ के अंदर तीन बैच होते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो टॉप मोस्ट पोजीशन होती है वो होती है सूबेदार मेजर, जिसके अंडर अशोक एम्बलम होता है। उसके बाद सूबेदार होता है जिसके अंडर दो स्टार होते हैं और साथ में एक लाइन होती है। उसके बाद नायब सूबेदार होता है जिसके अंडर वन स्टार होता है, वन स्टार मिलता है, ये बैच पर होता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं और RANKS की जो इंडियन आर्मी में होती हैं, तो वो है सी क्यू एम एच, जिस यानी कंपनी क्वार्टर मास्टर हविलदार, जिन्हें तीन स्ट्रिप और एक अशोक एम्बलम। उसके बाद आता है हवलदार, जिन्हें तीन स्ट्रिप्स। उसके बाद नायक, दो स्ट्रिप मिलती है इन्हें बैच के अंडर। उसके बाद लेंस नायक, इन्हें एक स्ट्रिप मिलती है इसके अंडर। उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट चीज़ तो रह गई है कि जे सी ओ की फुल फॉर्म क्या होती है। तो जे सी ओ की फुल फॉर्म होती है जूनियर कमीशन्ड ऑफिसर। सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।